देखें जैसा कि आप सब जानते हैं कि डिस्ट्रिक मेजिस्ट्रेट बारामुला ने 30 नवंबर को एक सेक्शन 144 CRPC के तहट एक ओडर इशू किया है जिसके वजह से आइंदा से कोई भी शक्स अगर किसी भी सोशल मीडिया के जरिए किसी दहशतगरदाना तन्जीम से वाबस् पोस्ट शेयर करता है या उसको कंज्यूम करता है या अपने किसी गृप्स में शेयर करता है या अपने किसी सोशल मीडिया हैंडल में पोस्ट करता है जिससे की दहशतगरदाना कारवाईयों को बढ़ावा मिले या लोगों में दहशतगरदाना तन्जीमों के प्रती जो ह डर पैदा हो या लोगों में communal disharmony पैदा हो ऐसे किसी भी पोस्ट को शेर करने वालों के खिलाफ पावंदी लगाई गई है मैं आप सब को बताता चलू कि ULPA और Indian Penal Code के मुक्तलिफ sections के तहत ये एक कानूनन जुर्म है और इस order की वजह से अब ये आयत हो चुका है हम पे कि जो भी शक्स इस तरीके से digital devices पे या अपने social media का इस्तमाल करते हुए terrorist organization से issue किये गए कोई भी post को या separatist organization से post किये गए किसी भी message को अगर अपने social media handles के जरीए post करता है, share करता है, viral करता है या उसको consume करता है तो ये एक काबिले दसंदाजी जुर्म है और ऐसे लोगों पे और ऐसे social media handles पे कारवाई करने के लिए बारमोला पुलीस ने अपनी सारी तयारिया करप चुके है और आइंदा से अगर कोई भी शक्स इन चीजों में मुलवस होता है तो उसके उपर सक्ट से सक्ट कानूनन करवाई बामल लाई जाएगी अब मैं आपसे ये भी शेयर करना चाहता हूँ कि अगर किसी शक्स को अंजाने में या अनिंटेंशनली अगर उसके पास ऐसे कोई messages आते हैं जिसमें वो खुद इन वाल नहीं है लेकिन किसी ने उसको ऐसे message भीजे है तो उससे मैं गुजारिश करना चाहता हूँ उन लोगों से कि वो अपने नजदी की police station में पुलिस चोकी में जाके ये report करें कि मुझे ऐसा message आया है इस number से आया है इस handle से आया है मैं इसके साथ वाबस्ता नहीं हूँ लेकिन किसी और ने जो है unintentionally मेरे पास ये message आ चुका है वो अपने आपको जाकर clarify करे police station में ताकि उसके उपर कोई criminality नहीं बनेगी अगर वो ऐसा करने से चुकता है तो फिर जो criminality है वो उस पे establish हो जाएगी और उस पे कानूनन कारवाई होगी मैं खास तोर पे बारमुला के जो parents है वालदेन है उनसे गुजारिश करता हूँ कि वो अपने बच्चों को जो है इस चीज से आगा करा है क्योंकि आजकल जो है students online classes की वज़े से बहुत सारे students जो है mobile use करते हैं इंटरनेट का इस्तवाल करते हैं वालदेन की यह जिम्मेदारी है कि वो चेक करें कि उनके बच्चे खास तोर पे teenagers, youngsters किस तरीके का social media content consume कर रहे ह इस तरीके से अगर उनके mobile में कोई post किसी तरीके के intimidation भरे messages आ रहे हैं तो वालदेन की यह जिम्मेदारी है कि वो नजदी की police station में आके इसको share करें और खुद को जो है आने वाले कानूनन कारवाई से बचाएं जो भी व्यक्ति अगर intentionally जान बूच कर किसी भी terrorist organization या separatist organization के messages उनके post उनके intimidation को अगर share करता है वाइरल करता है तो ULPA Act और IPC की धाराओं के तहत उस पे सकत से सकत कानूनन कारवाई करने के लिए हम तयार है और फिर इस message के जरिये मैं उनको यह warn करना चाहता हूं उनको यह समझाना चाहता हूं कि अगर आपके पास इस तरीके के कोई messages messages आए है या कोई भेज रहा है तो उसको आप disclose किजिए नजदी के police station में आपकी identity हम जो है disclose नहीं करेंगे आपकी security पे कोई आच नहीं आएगी इसकी हम जिम्मेदारी लेके लेकिन ऐसे messages आगे post ना करें लोगों को जो है और परेशानी में हम देखना नहीं चाहते हम चाहते इसके लिए बारमुला पुलिस जेन के पुलिस हमेशा तैनात रहेगी